ओके, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं CA Sankalp Kanstiya. Japan market fall, huge fall, more than 5 to 8% in single day trading sessions, global recession expectation. Main मेरा फोकस है आज के सेशन में तुम लोगों को बताऊं कि carry trade yen, carry trade क्या होता है एंड uh, कैसे जापानीज में for the last so many years Japan market में through Japan market all over the world this is being conducted. So chalo, let's start. Do like and share the video with, uh, somebody who wants to understand this. Also stay subscribed for such financial news or anything related to your finance, right? Chalo, let's start. Okay, and comment agar aapko kuch chahiye extra to. Uh, very often or rather very rarely it happens that आपने जो कॉन्सेप्ट पढ़ाया है बैच में इमीडिएटली उसके नेक्स्ट डे पे वही चीज प्रैक्टिकली एग्जीक्यूट हो रही है। Well, that's what happened with Japan. कल के मेरे सेशन में जो अभी मास्टर क्लास AFM का फॉरेक्स का बैच चालू है, तो फॉरेक्स में हम लोग ने कॉन्सेप्ट किया interest arbitrage, covered interest arbitrage, uncovered interest arbitrage. And next day we see the Japan stock market falling on account of that reason. जी हाँ, सो अपन लोग सब लोग ने ऑफ लेट न्यूज़पेपर्स में पढ़ा है कि यार कैसे मार्केट फॉल हो रहा है, ग्लोबल रिसेशन है। So what is one of the reasons is what we are going to discuss, because as uh, students of finance we should know what exactly happened, what is the yen carry trade जो आप लोग सुन रहे होगे काफी टाइम से, right? So let's try and understand this with the help of an example. वैसे मैं आप लोगों को बता दूं कि Japan has a zero interest rate. तो मैंने ना एक वीडियो बनाया हुआ है मेरा AFM का, जब मैं बैच स्टार्ट करता हूं ना तो मेरे फर्स्ट लेक्चर में मैं सबसे पहले जापान के इकोनॉमी के बारे में बात करता हूं, because that economy is a case study in itself to understand the global market, right? So वहां पे मैं यही डिस्कस करता हूं that how in 40 years, uh, Japan has faced something called as stagflation. तो उसका वीडियो अलग से आपको मिल जाएगा, you can watch that out. But for now all I want to say is that Japan is a country जहां पे अगर आप जाके देखोगे तो interest rate is almost zero and in fact it has fallen to even negative many times. इसका मतलब क्या हुआ कि अगर मैं आज बैंक में लोन लेने को जा रहा हूं, then अगर मैं 1 लाख येन का, Japanese yen is the currency that is there, so अगर मैं एक जापानीज येन, अ, खरीदता हूं, बोरो करता हूं, तो उसके ऊपर मुझे इंटरेस्ट देना ही नहीं है। क्यों? क्योंकि हमारे देश में इंटरेस्ट है ही नहीं एज पर जापानीज येन। सो वहां पे लास्ट 15 टू 17 इयर्स से there has not been a interest hike at all. अब ऐसे सिचुएशन में आप सोचो आप क्या करोगे, राइट? आपको एक ऐसी कंट्री मिल गई जहां पे बोरोइंग रेट जीरो है, यानी आप फ्री में इंटरेस्ट फ्री बोरो मिल रहा है आपको लोन। इंडिया में अगर आपको आज की तारीख में लोन चाहिए तो मिनिमम 8%, 9, 10% आपको पे करना ही है, right. But there is a country where you don't have to pay anything as interest. तो अब हुआ क्या, से फॉर एग्जांपल मैंने 1 लाख येन का लोन ले लिया बैंक ऑफ टोक्यो से। अब ये लोन लेके जाके मैं क्या करूंगा, मैं इन्वेस्ट करूंगा इन दोज कंट्रीज जहां पे मुझे हायर, अ, रिटर्न मिल सकता है, राइट। एंड सीधी सी बात है, one of the most favoured countries that people always invest in is America. तो अमेरिका के टेक स्टॉक्स में थ्रू नैस्डैक पब्लिक ने ये लोन लेके इन्वेस्ट करना चालू किया, and some of it was also invested in a strong macro country like India as well. Because अपन लोग इंडियंस हैं तो कनेक्ट कर पाएंगे, सो मैं आप लोगों को इंडिया के एग्जांपल के साथ इसको कनेक्ट करवाता हूं that what exactly happened. Pay attention till the end. So say आज फर्स्ट जैन 2020 को, जस्ट एन एग्जांपल, ठीक है, आपने लोन लिया कौन सी, अ, करेंसी में, येन में, ठीक है। अब आपको 1 लाख येन का अगर लोन चाहिए, आज आपने लोन लिया और आज रेट है 1 rupees is equal to 2 Japanese yen. 1 rupees is equal to 2 Japanese yen. This is the rate. अब इफेक्टिवली अगर आप यहां पे 1 लाख येन का लोन ले रहे हो तो इंडियन करेंसी में बेसिकली आपको 50,000 रुपए मिल रहे हैं भाई, बराबर है। तो आपने क्या किया, आप बैंक ऑफ टोक्यो में गए, गए मतलब वर्चुअली गए, आपने बोला भाई मुझे 1 लाख येन का लोन चाहिए, उन्होंने बोला ठीक है 1 लाख लोन का येन आपको दे देंगे। आप इंडिया में वो पैसा लेकर आए, जैसे इंडिया में आप आए, अब इंडिया में अगर आपको स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करना है तो आपको तो रुपीस चाहिए, आपने ये येन को कन्वर्ट किया रुपीस में, आपको मिल गए 50,000 रुपीस। अब ये 50,000 रुपीस से फॉर एग्जांपल आपने इन्वेस्ट करना चाहा स्टॉक मार्केट में और आपने ये पैसा स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट कर दिया, अज्यूमिंग के चलो भाई 20% अपने को रिटर्न मिल जाएगा, तो अपने पास आ जाएगा 60,000 रुपीस, बराबर है। फिर अपने को जब उसमें से रीपे करना है तो अपना येन तो उतना का उतना ही है, उसमें तो ज्यादा कोई चेंजेस हो ही नहीं रहा है। Bank of Japan is not making any changes, 15 साल से इंटरेस्ट रेट में कोई चेंज नहीं है। तो अपन ये 60,000 में से 1 लाख येन पे कर देंगे, मतलब 50,000 रुपीज इफेक्टिवली मेरे जेब से जाएगा, 10,000 रुपए का मेरे को नेट प्रॉफिट हो गया विदाउट इवन माय सिंगल पैसा। भाई मैंने तो बोरो किया है ना, मैंने तो बोरो किया, इंडिया के स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट किया, इंडिया के स्टॉक मार्केट से ही कमाया, उसमें से जो मेरे को रीपे करना है वो मैं रीपे कर दूंगा, जो बच गया वो मेरा प्रॉफिट, एकदम risk free, best arbitrage that anybody can get, बराबर है। क्यों ये कर पा रहा हूं? क्योंकि इंटरेस्ट रेट येन का मतलब जापान का बहुत कम है। So as a result I am able to take the benefit of the same. ऐसे ही हुआ क्या था रियलिटी में, यूएस के जो टेक स्टॉक्स है वहाँ पे पब्लिक ने मतलब जापान से बोरो करके वहाँ पे वो टेक स्टॉक्स में बहुत हाई लेवल पे उन्होंने इन्वेस्ट करना चालू कर दिया। अब हुआ क्या, लास्ट थ्री मंथ से और कुछ क्वार्टर से there is a hike in Japanese interest rate. क्या बात कर रहे हो सर? यस, एक ये हुआ। दूसरा, डॉलर वीक हो रहा है। डॉलर वीक होने की वजह से क्या हो रहा है पता है क्या? Japanese yen is becoming strong. अब मैं इसको आपको इंडियन कॉन्टेक्स्ट में ही कनेक्ट करके बताता हूँ so that you will be able to connect. अब इस ये ये दो चीज की वजह से क्या हुआ आप देखना। तो जापानीज आपने जो लोन लिया था आपने तो जीरो परसेंट पे लिया था, बट अब उन्होंने बढ़ा दिया है और zero point three five percent कर दिया है। मतलब आप पहले एक लाख येन जो पे करने वाले थे, अब आपको वन लाख प्लस इंटरेस्ट के साथ यहाँ पे पे करना पड़ेगा। पहला झटका। दूसरा झटका, आपने लिया था जब one rupees is equal to two yen था, अब क्या हो रहा है, जापानीज येन स्ट्रांग हो रहा है, ठीक है। अब अगर जापानीज येन स्ट्रांग होगा तो उसका मतलब क्या होता है कि एक रुपए में पहले आपको दो येन मिलते थे, अब येन स्ट्रांग हो गया है तो अब एक रुपए में आपको कम येन मिलेंगे। That shows that Japanese yen is becoming stronger. अब अगेन ध्यान से समझना दैट आपको एक लाख येन रीपे करना है, इनफैक्ट एक लाख नहीं प्लस इंटरेस्ट के साथ रीपे करना है। तो मैं एक ले लेता हूं भाई, समझो आपको one lakh one thousand yen अब रीपे करना है। अब अपन को तो लगा था पचास हजार रुपए मैं, मैं एक लाख येन रीपे करके निकल जाऊँगा, बट अब क्या हो गया है, ये दो रुपया एक दो one rupees is equal to two yen ना होके one rupees is equal to one point eight yen हो गया है। And if you do the mathematics here you will get one lakh one thousand yen, one lakh one thousand yen divide by into one divide by one point eight जब आप करेंगे you will get fifty six thousand one hundred and eleven rupees. इसका मतलब समझ रहे हैं आप लोग? यस, अब आपको जब रीपे करना है तो fifty six thousand one hundred and eleven rupees repay करना पड़ेगा। मतलब हर तरफ से आपको तो मार लग रही है। फिफ्टी थाउजेंड का पहले आपको लगा था फिफ्टी थाउजेंड ही रीपे करना पड़ेगा, ऐसा नहीं है। अब आपको इसकी जगह पे fifty six thousand one hundred and eleven पे रुपीज रीपे करना पड़ेगा, प्लस आपको लगा था जो आपको रिटर्न मिलेगा वो नहीं मिल पाएगा। सो इसकी वजह से अब आपको लग रहा है यार ये जो CARRY TRADE हो रहा है कि भाई एक, अ, लोअर इंटरेस्ट रेट करेंसी में खरीदो और फिर बा-, मतलब बोरो करो और फिर बाद में यू नो यूएसए में, इंडिया में इन्वेस्ट करो और बहुत अच्छा रिटर्न ले लो without covering yourself in a forward market. तो इसकी वजह से क्या हो गया, ये इसको बोलते हैं carry trade. But this is backfiring because currency भी स्ट्रांग हो रहा है and Bank of Japan has increased the rate as well. तो मैं जो रिटर्न्स एक्सपेक्ट कर रहा था वो तो मुझे मिल ही नहीं रहा है, क्योंकि येन के अप्रिसिएशन के बाद, क्योंकि इंटरेस्ट रेट के बढ़ने के बाद my whole profit is being eaten away. Plus अब यूएस में रिसेशन के फियर्स है, the job data is going down, मतलब अनएम्प्लॉयमेंट है, इराक ईरान का there is a war situation, so all of these plus Fed का rate hike expected approximately 25 basis points to 50 basis points which will weaken the dollar. तो अगर डॉलर वीक हुआ मतलब जापानीज करेंसी और स्ट्रांग होगा और ये जो मेरे पास जो अभी थोड़ा बहुत प्रॉफिट बच रहा है वो भी खत्म हो जाएगा। तो people have started selling the stocks in the American market और उन्होंने बोला भाई इसको स्क्वायर ऑफ कर दो। And that is the reason globally there is a huge fall Japan market में, ह्यूज फॉल इंडियन मार्केट में भी to a certain extent. India is still strong and at the same time US market में भी, बिकॉज वो जो टेक स्टॉक्स लिए थे ना ये बोरो करके, वो सारे के सारे टेक स्टॉक्स को अब सेल कर दिया गया है। And anyways, US is going through uh, tough times in terms of uh, job numbers and in terms of growth. Plus अभी उनका नया प्रेसिडेंट आने वाला है, मिस्टर डोनाल्ड ट्रंप या whoever comes. So let's see how does all of that shapes up. मेरा इंटेंशन था कि आप लोगों को एक बताऊं कि you know what is carry on trade and how does all of this work out. I hope समझ में आ गया होगा. Do like the video if you have liked it and uh, definitely और ऐसी चीजें चाहिए तो do let me know in the comment box and I'll definitely keep you updated regarding all this. So पढ़ाई करो और जो पढ़ाई करते हो उसको प्रैक्टिकली लिंक करो, उससे अच्छी बात क्या होगी और, राइट। चलो hasta la vista. फॉरेक्स के मेरे और भी सेशंस है यूट्यूब पे, do watch them out and I am sure you love it and learn new things. Thank you.